Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो UPPSC GIC LECTURER RECRUITMENT से संबंधित है। तो ये आप उन सभी के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिन्होंने मास्टर डिग्री कर रखी है और वो टीचर बनना चाहते हैं। तो हम इसमें एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। और देखिए, जिन्होंने भी जो भी ये फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आज रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट है। तो हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये फॉर्म देखिए, लास्ट डेट फॉर रजिस्ट्रेशन, आज रजिस्ट्रेशन करने की लास्ट डेट है। आज आप रजिस्ट्रेशन करके छोड़ सकते हैं। पे एग्ज़ाम लास्ट फीस, और आज ही आपको लास्ट जो फ़ी है एग्ज़ाम फ़ी वो पे करनी है। तो कितनी फ़ी पे करनी है? जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी को वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और एस सी एस टी को sixty five rupees. Physically handicap जो हैं दिव्यांग उनको twenty five rupees. Form complete करने की लास्ट डेट है ट्वेंटी टू जनवरी। एग्ज़ाम डेट देखिए, जो कैलेंडर आया है उसमें बता दी गई है ट्वेंटी सिक्स जून, बाकी बाद में कोई चेंजेस किए जाते हैं तो देखा जाएगा। अब ये देखिए मिनिमम एज है ट्वेंटी वन ईयर्स और मैक्सिमम एज होनी चाहिए फोर्टी ईयर्स। तो जो भी फोर्टी ईयर्स के अंडर आते हैं और ट्वेंटी वन ईयर्स से अबव हैं जिनकी एज, वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और जो जिनके पास रिलैक्सेशन है, एज रिलैक्सेशन यानी कि जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं उनको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। इसका जो pdf फॉर्मेट है पूरा मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी टेलीग्राम पर। अब ये देखिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट कितनी है, ट्वेंटी, सॉरी मेल के लिए यहाँ पर नाइन नाइन्टी वन पोस्ट है और फीमेल्स के लिए फोर ट्वेंटी पोस्ट है। एलिजिबिलिटी क्या है? Master degree in related subject in any recognise university in India. आपकी मास्टर डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। जिस सब्जेक्ट्स के आप टीचर बनना चाहते हैं उस सब्जेक्ट में आपकी मास्टर्स होना चाहिए। अब आगे देखिए, देखिए यहाँ पर पोस्ट दिखा रखी है आपको कितनी कितनी पोस्ट हैं, तो यहाँ पर थोड़ा देख लेते हैं। तो देखिए हिंदी में अनरिजर्व के लिए थर्टी नाइन है, O B C thirty six, E W S ten, S C twenty one और एस टी, तो टोटल नाइन्टी एट पोस्ट हैं हिंदी के लिए। तो आप ये सारा इसका स्क्रीनशॉट लेके आराम से देख सकते हैं। तो देखिए आप मान लीजिए आप कॉमर्स के टीचर बनना चाहते हैं तो आपकी कॉमर्स में मास्टर्स होनी चाहिए। एक चीज़ और, अग फीमेल मेल मेल वाली कैटेगरी में भी फॉर्म फिल कर सकती हैं, लेकिन फिर, फिर वो दोनों कैटेगरी में से सिर्फ एक ही कैटेगरी में फॉर्म फिल कर पाएंगी। आगे देखिए फॉर्म फिल कैसे करना है आपको। आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जो कि आप इसी लिंक से चले जाएंगे। देखिए मैं आपको बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट, तो आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाएंगे, यहीं से आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे। नहीं तो आप यहीं पर अप्लाई ऑनलाइन भी कर सकते हैं।
उसके बाद आपको क्या करना है, कैंडिडेट रीड द नोटिफिकेशन, आप अच्छे से नोटिफिकेशन उसका पढ़ लेंगे। देन आपको सारे documents, ID proof, address details, basic details अपनी फिल करनी है, photo, sign, ID proof etcetera, ये सब आपको स्कैन करके वहाँ पर लगाना है। Before submit the application form, तो ये सब आपको अच्छे से चेक कर लेना है। और लास्टली आपको फॉर्म फिल करने के बाद उसका प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख लेना है। तो इस तरह से आप अपना फॉर्म फिल करेंगे। तो मैं अभी अभी भी कहना चाहूँगी, देखिए आज इसकी लास्ट डेट है। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं, आप गवर्नमेंट टीचर बनना चाहते हैं, लेक्चरर बनना चाहते हैं, तो आपके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप डिटेल में अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि उसके लिए आपको क्या-क्या करना है। और आज आप अपना रजिस्ट्रेशन कर दें। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.